हेलो फ्रेंड्स, तो आप में से कई लोग हैं जो लूसेंट की बुक को पढ़ने से डरते हैं, जिनको लगता है कि लूसेंट की बुक याद करना संभव नहीं है। उन्हें आज मैं अपनी लूसेंट की बुक दिखाता हूँ, आप उसकी हालत देखना, ठीक है, कि किस तरह से मैंने उसको पढ़ा है।
तो आज मैं आपको अपनी LUCENT BOOK दिखा रहा हूँ। ये देखो जो धारियाँ पड़ी हुई है, ये कितनी बार बुक को पढ़ने से आती है, ये आप खुद सोचना। इस बुक को मैंने कितनी बार पढ़ा है, बहाना नहीं बनाया था कि मुझे याद नहीं होता, बस ये था कि याद करना है अगर मुझे सिलेक्शन लेना है। तो ये देखो मैं आपके सामने रैंडम पेजेस निकालूंगा और सब, सब पेज आप देखना कितनी बार पढ़ा होगा इस बुक को, वो पेज दिखा देंगे आपको। ये देखो रैंडम निकाला है, इस पेज पे देखो कितनी बार मैंने लाइनें चलाई है, कितनी बार मैंने हाईलाइट किया चीज़ों को, कितनी बार पढ़ा है। रैंडम पेज निकाल निकाल के दिखा रहा हूँ। ये देखो ये ज्योग्राफी है, ये ज्योग्राफी में देख लो जितनी भी चीज़ें हैं कितनी बार मैंने पढ़ी है। कोई सा भी रैंडम पेज मैं निकाल रहा हूँ आपको ये दिख रहा है, ठीक है। ये पंचवर्षीय योजना, इसके मेरे पास अलग से भी नोट्स थे इसलिए आपको यहाँ कम दिख रहा है, ठीक है। ये देखो ये पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी सब मैंने इस लूसेंट से पढ़ी है, पूरी बुक को फॉलो किया है और एक एक चीज़ को अंडरलाइन करते हुए कि जो मुझे याद नहीं हो रही है, जिसमें मुझे लग रहा है कि मेरे को ये क्वेश्चन हाईलाइट कर, कर लिया, मान लो कोई सेंटेंस अच्छा लगा, मुझे लगा कि यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, इसको हाईलाइट कर लिया। तो जो भी चीज़ें थी मैंने इस बुक से बार बार पढ़ी है, कोई बहाना बनाए बगैर। मुझे पता था यार पढ़ना तो पड़ेगा अगर सिलेक्शन लेना, इतना आसान नहीं है SSC के जीके को करना, बट इतना मुश्किल भी नहीं है अगर हम ईमानदारी से मेहनत करें तो। कोई सी भी चीज़, चाहे साइंस हो, चाहे जियोग्राफी हो, चाहे पॉलिटी हो, मैंने हर चीज़ को इस बुक से कई बार पढ़ा है। और इस बुक का जो कालापन है ये देखो, ये कालापन कई बार पढ़ने से आता है बुक को, और इसका मतलब है कि आपने दिन रात मेहनत की है किसी चीज़ पे और तभी जाके रैंक आती है, तभी जाके सिलेक्शन होता है और तभी जाके मेरा सिलेक्शन हुआ कई एग्जाम में। तो आपको भी ये कहूँगा कि अगर अभी तक भी ये बहाना चल रहा है ना कि मुझे याद नहीं होता, तो मेरी जितनी बार मैंने पढ़ा है उतनी बार पढ़ लो, 5-10 बार, उसके बाद याद कैसे नहीं होगी वो आप खुद डिसाइड कर लेना, ठीक है। तो इस बुक को जैसे मैंने पढ़ा है उसी तरह से टारगेट बनाओ कि इसी तरह से बुक को पढ़ो, ठीक है। कलर चेंज कर दो बुक का और बुक के हाव भाव भी चेंज कर दो। लगना चाहिए बुक को देखते ही कि यार बंदे ने जो मेहनत की है वही उसका सिलेक्शन आज डिसाइड कर रही है कि उसका सिलेक्शन क्यों हुआ है, उसकी मेहनत ही दिखा रही है। अंडरलाइन करके किस तरह से मैंने इस बुक को पढ़ा आज आपके सामने। तो कमेंट करके बताना कि क्या आपने इस तरह से बुक को पढ़ा है अभी तक, ठीक है। LUCENT BOOK को आपने कैसे पढ़ा है, ये कितनी न्यू है, क्या इस कलर में अभी तक आप ले आए हो। तो बस ये था, आपको दिखाना था, थोड़ा सा मोटिवेट करना था यार ये जीके इतनी भी हार्ड नहीं है अगर हम ईमानदारी से मेहनत करें, ठीक है।